Hello friends, welcome back my channel. कैसे आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो हम आपको लेके चलते हैं महाकाल की नगरी उज्जैन और हम वहाँ के दर्शन कराते हैं आपको। तो चलिए और हमारे साथ दर्शन कीजिए आप भी, और पूरे दर्शन कराऊंगी मैं आपको और फुल वीडियो दिखाऊंगी, मतलब पूरा मंदिर का व्यू दिखाऊंगी। तो चलिए आप मेरे वीडियो में बने रहिए एंड तक, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए हम पहुंच चुके हैं महाकाल के मंदिर के पास ही, और ये वहाँ का मार्केट है। मंदिर से पहले जो पड़ता है मार्केट, मार्केट के आगे ही मंदिर है। ये देखिए जो गुम्बद दिख रहे हैं ना, यहाँ अंदर ही मंदिर है, तो हम वहाँ ही जाने वाले हैं। ये देखिए हम मंदिर के अंदर आ गए हैं। अ, कैमरा तो हमारा बाहर ही रखवा लिया गया था, बट हमने मोबाइल से थोड़ा बहुत कैप्चर किया है। अ, मोबाइल अंदर लाने मिल गया था पर कैमरा नहीं लाने मिल रहा था। तो ये देखिए कितना खूबसूरत मंदिर है और बहुत बड़े एरिया में बना हुआ है और काफ़ी भीड़ थी यहाँ पर। और हम लोगों को आरती भी मिल गई थी सुनने के लिए थोड़ी सी ही, क्योंकि जब हम पहुँचे थे तो आरती स्टार्ट हो गई थी। तो देखिए हम लोग जल्दी जल्दी इसलिए जा रहे हैं क्योंकि आरती स्टार्ट हो गई थी। तो बस इस तरह से ये रेलिंग से जाना होता है। और देखिए कितने बड़े ये पूरा मंदिर का ही भाग है, ये यहाँ पर कुंड टाइप का बना हुआ है, तो बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप जाते हैं तो ज़रूर दर्शन, उज्जैन जाते हैं तो ज़रूर दर्शन कीजिए महाकाल के। तो देखिए कितनी भीड़ है, आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा भीड़ है और बहुत ज़्यादा पुलिस भी थी यहाँ पर, सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा थी, मतलब एक सेकंड भी दर्शन नहीं करने मिल रहा था। बस आगे बढ़ते जाओ और देखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ, इस तरीके का था। और बहुत दूर से दर्शन करने मिल रहे थे क्योंकि कोरोना की वजह से। और प्रसाद भी जैसे कि आप तो ना ही लें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हम ले के भी कोई मतलब नहीं था, ना चढ़ाने मिला प्रसाद ना कुछ। तो चलिए हम आपको दर्शन कराते हैं, बस आप दिल थाम के बैठिए, बस आने ही वाले हैं भगवान जी सामने। और आप जल्दी से देखिएगा क्योंकि बस दो मिनट ही हम दिखा पाएंगे, क्योंकि आप देख रहे हैं ना पीछे सिक्योरिटी कितनी ज़्यादा है और ये फ़ोटो लेने नहीं दे रहे थे, बट फिर भी हम लोगों ने थोड़ा सा ले ही लिया है। ये देखिए ये ऊपर टीवी चल रही, स्क्रीन चल रही ना, वहाँ पर आपको दिख रहे हैं पूरे दर्शन हो रहे हैं। ये लाइटिंग की वजह से थोड़ा सा, ये देखिए, और इनके वो टीवी के नीचे ही जस्ट भगवान जी हैं। देखिए आपको दिख रहे होंगे वो पंडित जी हैं। दर्शन कीजिए आप भी भोलेनाथ के और अपनी मनोकामना पूरी कीजिए। तो ये देखिए मैंने आपको दर्शन करा दिया है। और इस तरह से यहाँ पर प्रसाद बस इनको पंडित जी लोगों को दिया जाता है और ये लोग वहीं पर चढ़ाते हैं, अंदर नहीं चढ़ाते, यहाँ पर ही रख लेते हैं एक टोकने में बस। तो ये देखिए इस तरह से शिवलिंग है, मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये बाहर स्ट्रक्चर बना हुआ है तो मैं वो दिखा रही हूँ आपको। तो इस तरह से ये शिवलिंग है और ये बहुत बड़े शिवलिंग है।
बहुत ज़्यादा ही बड़े शिवलिंग है, आप देख सकते हैं। तो बस अब हम लोग दर्शन करने के बाद निकलते हैं और ये नीचे बने हुए और ऊपर से आना पड़ता है राउंड लेकर। थोड़ा सा मतलब बोलना चाहिए तलघरे टाइप में उसमें बने हुए हैं। देख रहे हैं झूमर कितना सुंदर लग रहा है। ये हम लोगों ने ऊपर से लिया है, मंदिर के जस्ट सामने ये झूमर लगा हुआ है। तो बस अब हम बाहर आ गए हैं और यहाँ पर हम लोग बाहर टीका नहीं लगवाए थे कि अंदर लगवाएँगे, लेकिन अंदर फिर मिले नहीं। तो जब दर्शन करने के बाद हम आए तो फिर हम टीका लगवा रहे हैं। ये देखिए इस तरह से पंडित जी लोग बाहर भी बहुत सारे लोग लगा रहे थे। तो ये बने हुए हैं पूरे बारह ज्योतिर्लिंग, तो आप भी दर्शन कीजिए। और ज्योतिर अगर आप चाहेंगे तो मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी पूरे बारह ज्योतिर्लिंग की, आपको बता दूंगी कि कहाँ पर हैं कैसे। अगर आपको जानना हो तो आप कमेंट करके मुझे बताइएगा, तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि बारह ज्योतिर्लिंग कहाँ कहाँ पर हैं और किस किस रूप में है, मतलब मैं सब दिखा दूँगी आपको। तो ये देखिए ये बना हुआ है जो हम ओमकालेश्वर मंदिर गए थे ना, वहाँ का ये रूप, एक छोटा रूप यहाँ पर भी बना हुआ है। भगवान जी यहाँ पर विस्थापित किए गए हैं, तो हम वहाँ भी जा रहे हैं दर्शन करने। और जो मेन मंदिर है ओमकालेश्वर का, उसके दर्शन तो मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो में करा ही दिया था, लेकिन ये जो महाकाल का मंदिर है वहाँ पर भी बना हुआ है मंदिर ओमकालेश्वर का, तो मैं भी मैं वो भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए अब हम पूरा मार्केट से होते हुए सबसे बाहर आ गए स्टैंड के पास, और यहाँ बना हुआ है भारत माता का मंदिर। तो चलिए हम आपको उनके भी दर्शन कराते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा और बहुत बड़े एरिया में बना हुआ है ये भी मंदिर, और बहुत ही सुंदर मंदिर। मतलब ए मैंने फर्स्ट मंदिर देखा है भारत माता का, वो भी इतना बड़ा और इतना सुंदर, क्योंकि मैंने आज तक तो नहीं देखा। अगर आप सब ने किसी ने देखा हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कहाँ पर है और कहाँ पर आपने देखा है। तो ये देखिए ये मंदिर और काफ़ी सुंदर है, और ये अभी बंद है, नहीं तो ये भी चलता है तो और अच्छा लगता है। ये देखिए पूरा स्ट्रक्चर बनाया गया है ये बाहर। चलिए तो दर्शन कीजिए आप भी भारत माता के, और प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए अगर आपने देखा हो तो कहीं और मंदिर। तो चलिए आगे मैं आपको फ़ोटो भी लगा दूंगी कुछ जो कि हम लोग हम लोगों ने वहाँ पर खिंचवाई थी, तो वो भी देख लीजिएगा आप। आप पहले दर्शन कीजिए भारत माता के। ये है माता जो कि भारत माता है, तो आप दर्शन कर लीजिए और फिर मैं दिखाती हूँ आपको पिक जो हमने वहाँ पर खिंचवाई हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम लोग ने कुछ पिक क्लिक करवाई थी जो आ, लेकिन टाइम तो ज़्यादा नहीं था, बट थोड़ी सी ही कराई थी। तो प्लीज़ अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।